कि कि आगे कि सेयर करूं कि जूपर ज़ल्दी बनकर तैयार हो जाएगी और मेरे काफी टेश्टी लगते हैं अधर करेक्ण इसके लिए हमने दो अंडे लिए हैं इन्हें हमें एक बोल में ट्रांस्फर कर लेना है यह हम बहुत सिंपल तरीके से बनाना बताएंगे हरी मिर्च हरादनिया प्याज बस इसी में हम बनाना बताएंगे और थोड़ी सी प्याज लिए है और हरादनिया लिए है थोड़ा सा इसे अब हम अच्छी तरा से फैत लेंगे एक फ्राई पैन लेंगे उसके अंदर हम थोड़ा सा तेल हो एड़ करेंगे जो हमने अंदा फैटावा है उसे हम इसमें एड़ करेंगे इसे हमें चलाते हुए अच्छी तरह से इसकी बुजिय टाई बना लेना है दो-तिन मिंट के बाद यह त्यार हो जाएगा और हमारे पास यह नमकीन चावल है इन्हें हम इसके अंदर एड़ कर देंगे यह चावल जो है हमने हल्दी डाल गर उबाल लिये थे इसलिए इसके अंदर हमें कुछ भी मसाले एड़ करने की जरूद नहीं पड़ेगी जब भी छोटी मोटी भूग लगी हो फ्रेंट्स जटपट से यह बना लीजिए और यह बहुत जल्दी बन कर तयार हो जाते हैं इसमें समय भी कम लगता है और महलत भी कम लगती है जब यह बन कर तयार हो जाएंगे इसके उपर हम थोड़ा सा हरा धन्यार स्प्रिंकल कर लेंगे ताकि यह देखने में खूब सूरत लगे देखे फ्रेंट्स हमारी राइस तयार हैं फ्राइड राइस अब मैं इसे सर्व कर रही हूँ आप दो फ्रेंट्स ये रेसिपी एक बर ट्राइ जरूर कीजिए अगर आपको ये रेसिपी पसंद आती है फ्राइड राइस की एक फ्राइड राइस की प्लीज लाइक, सेर और सब्सक्राइब मैं चैनल बाई बाई फ्रेंट्स प्लाइड बाईड राइस की झाल तो झाल